जापानीज हॉरर सीरीज जो कि junji ito ने लिखी है, उसमें एक कैरेक्टर टोमी, जिसके 48 पार्ट्स होने के बाद भी मरी नहीं। चलिए जानते हैं उसकी कहानी। तो टोमी अपनी क्लास ट्रिप पे आई होती है और उसका उसके टीचर के साथ अफेयर होता है और वो अपने टीचर को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है और तब भी उसका बॉयफ्रेंड आके वो ये सब बातें सुन लेता है और वो लड़ने लग जाता है और इसी लड़ाई लड़ाई में टोमी नीचे गिर जाती है और बेहोश हो जाती है। और उसका बॉयफ्रेंड जब एंबुलेंस बुलाने के लिए जाता है तो टीचर उसको रोक देता है और बोलता है कि अगर तुमने एंबुलेंस बुलाई तो तुमको जेल हो जाएगी क्योंकि तुम्हारी वजह से ये गिरी है। टीचर ऐसा इसलिए बोलता है ताकि किसी को ये ना पता चले कि टोमी प्रेग्नेंट थी। और टोमी के क्लासमेट्स भी उसको पसंद नहीं करते थे तो किसी ने इस चीज़ का अपोज नहीं किया और सबने मिलकर ये डिसाइड किया कि वो टोमी के बॉडी पार्ट्स करेंगे और हर किसी को एक एक बॉडी पार्ट दिया जाएगा और वो सब उसको अलग अलग जगह फेंक के आएंगे। और इसके बाद जितने भी लोग इस इंसिडेंट में इन्वॉल्व थे वो धीरे धीरे मिस्टीरियसली गायब होने लग गए। और कुछ टाइम के बाद उस क्लास की एक लड़की जो इस इंसिडेंट में इन्वॉल्व थी उसको किडनी की प्रॉब्लम हो जाती है। उसको एक डोनर मिल जाता है और उसकी किडनी रिप्लेस कर दी जाती है। बट कुछ।